नमस्कार साथियों, आज हम लोग ऐसे व्यक्ति के बारे में बात करेंगे जो 2020 का चुनाव लड़ता है और वो चुनाव हार जाता है। उसके बाद आप देखिए उसकी पार्टी भी बहुत बुरी तरह से चुनाव हारती है, उसकी एक सीट भी नहीं आती है, यानी कि उनका खाता भी नहीं खुलता है। लेकिन 2022 में एक देश के प्रधानमंत्री बन जाते हैं। उनका ये किस तरह का सफ़र रहा है उस सब पर हम लोग आज विस्तार से बात करेंगे। हम लोग आपके रानिल विक्रमसिंघे की बात कर रहे हैं और आप सभी जानते हैं कि श्रीलंका जो हमारा पड़ोसी है ना, जो आप देख रहे हैं कि भारी आर्थिक संकट से गुजर रहा है, उसके नए प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे बनाए गए हैं। क्या बनाए गए हैं? रानिल विक्रमसिंघे। और आप लोग अपनी स्क्रीन पर इनकी फोटो भी देख रहे होंगे। इनके बारे में बात करने से पहले आप लोग एक बार श्रीलंका को देख लीजिए। हमारा पड़ोसी श्रीलंका है और हमारे सांस्कृतिक संबंध काफ़ी मिलते जुलते रहते हैं। और आप लोगों ने रामायण देखी होगी, भगवान राम के बारे में पढ़ा होगा, सुना भी होगा, श्रीलंका के बारे में भी उसी समय सुना होगा। तो आप देखेंगे कि ये हमारा प्यारा, हमारी प्यारी पृथ्वी है और एशिया में आप देखेंगे हमारा प्यारा भारत आपको देखने को मिल जाएगा। ये है हमारा प्यारा भारत और ये आपको देखने को मिलेगा श्रीलंका। देखिए ये है श्रीलंका। और दक्षिण एशिया में हिंद महासागर के उत्तरी भाग में एक द्वीपीय देश है। क्या है? द्वीपीय देश है आपका श्रीलंका। और श्रीलंका की अगर हम लोग राजधानी की बात करें तो श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टी इसकी विधायी राजधानी है। कोलंबो कार्यकारी और न्यायिक राजधानी है। ठीक है, तो इसके बारे में याद रखिएगा। तो इसी के बारे में बात करनी है हमें। क्या करनी है? इसी के बारे में बात करनी है। रानिल विक्रमसिंघे की अगर बात करें तो इनका जन्म 24 मार्च उन्नीस सौ उनचास को श्रीलंका के एक धनी राजनीतिक परिवार में इनका जन्म होता है। उसके बाद आप देखेंगे इन्होंने सीलोन विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की है और 1972 में सीलोन लॉ कॉलेज से वकालत की पढ़ाई पूरी की है। उन्होंने यूनाइटेड नेशनल पार्टी के साथ जुड़कर 1970 के दशक के मध्य में राजनीति में सक्रिय होते हैं। वे 1977 में संसदीय चुनाव में पहली बार बियागामा से सांसद चुने जाते हैं और जिसके बाद उनके चाचा राष्ट्रपति जे आर जयवर्धने ने रानिल को विदेश मामलों का उप मंत्री नियुक्त किया था और इसके बाद उन्हें युवा मामलों और रोजगार मंत्री नियुक्त किया गया था और इस तरह वे श्रीलंका के इतिहास में सबसे कम उम्र के कैबिनेट मंत्री बने थे उस समय।
अब राष्ट्रपति प्रेमदासा की हत्या के बाद पहली बार वो श्रीलंका के प्रधानमंत्री बने थे। ये बात है उन्नीस सौ नवासी की। राष्ट्रपति रणसिंघे प्रेमदासा ने विक्रमसिंघे को उद्योग विकास, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री और सदन के नेता के रूप में नियुक्त किया। उन्होंने राष्ट्रपति प्रेमदासा की हत्या के बाद पहली बार श्रीलंकाई प्रधानमंत्री पद की कमान संभाली। उस समय श्रीलंका के प्रधानमंत्री डीबी विजयतुंगा थे, जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा देकर खाली पड़े राष्ट्रपति का पद संभाला था। और उन्नीस सौ चौरानवे में राष्ट्रपति चुनाव के अभियान के दौरान गामिनी दिसानायके की हत्या के बाद नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में उन्हें विपक्ष का नेता नियुक्त किया गया था। फिर आप देखेंगे 8 जनवरी 2015 को विक्रमसिंघे को राष्ट्रपति मैत्रीपाला सिरिसेना ने देश के प्रधानमंत्री नियुक्त किया था, देश का प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर बनाया था। मैत्रीपाला सिरिसेना ने 2015 के राष्ट्रपति चुनाव में mahinda rajapaksa को हराया था। और चार, इससे पहले आपको बता दूं कि चार बार श्रीलंका के प्रधानमंत्री रह चुके हैं विक्रमसिंघे। श्रीलंका के वर्तमान प्रधानमंत्री और यूनाइटेड नेशनल पार्टी के एकमात्र सांसद रानिल विक्रमसिंघे का जन्म 24 मार्च उन्नीस सौ उनचास को होता है। और आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ चौरानवे से यूनाइटेड नेशनल पार्टी से जुड़े हुए हैं। 7 मई उन्नीस सौ तिरानवे से 18 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे तक, 8 दिसंबर 2001 से 6 अप्रैल 2004 तक, 9 जनवरी 2015 से 26 अक्टूबर 2018 तक और आप देखेंगे 15 दिसंबर 2018 से 21 नवंबर 2019 तक श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में पहले भी ये काम कर चुके हैं। वह श्रीलंकाई संसद में दो बार विपक्ष के नेता भी रह चुके हैं। ऐसे में श्रीलंका की राजनीति में रानिल विक्रमसिंघे एक जाना पहचाना चेहरा माने जाते हैं। दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह के चुनाव में गठबंधन कर संभाली थी इन्होंने प्रधानमंत्री की कुर्सी। आप देखेंगे 2015 के संसदीय चुनाव में विक्रमसिंघे ने कि गठबंधन United National Front for Good Governance को 106 सीटें मिली थी। इसके बावजूद 225 सदस्यों वाली श्रीलंकाई संसद में उनके पास बहुमत नहीं था, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि आधे से अधिक सीटें होनी चाहिए बहुमत के लिए। ऐसे में विक्रमसिंघे को 35 से 35 से अधिक श्रीलंका फ्रीडम पार्टी के सदस्यों का साथ मिला था और उनमें से कई विक्रमसिंघे सरकार में मंत्री भी बनाए गए थे। और 26 अक्टूबर 2018 को राष्ट्रपति मैत्रीपाला सिरिसेना ने विक्रमसिंघे को प्रधानमंत्री पद से हटाते हुए mahinda rajapaksa की ताजपोशी कर दी थी और जिसके बाद विक्रमसिंघे ने राष्ट्रपति सिरिसेना का फैसला मानने से इनकार कर दिया था, जिसके परिणाम स्वरूप एक संवैधानिक संकट भी श्रीलंका में पैदा हुआ था उस समय। उस समय भी ये काफी चर्चा में रहे थे। इस कारण 16 दिसंबर 2018 को राष्ट्रपति सिरिसेना ने विक्रमसिंघे को दोबारा प्रधानमंत्री नियुक्त कर संवैधानिक संकट को खत्म कर दिया था।
अब 2020 में जो चुनाव हुए तो उनमें भी देख लीजिए इनकी स्थिति क्या रही थी, इनकी पार्टी की स्थिति क्या रही थी। 2020 के चुनाव में विक्रम सिंघे को देखना पड़ा था हार का मोह। देश की सबसे पुरानी पार्टी यूएनपी 2020 के संसदीय चुनाव में एक भी सीट नहीं जीत सकी थी। यूएनपी के मजबूत गढ़ रहे कोलंबो से चुनाव लड़ने वाले विक्रम सिंघे भी चुनाव हार गए थे। बाद में वह सकल राष्ट्रीय मतों के आधार पर यूएनपी को आवंटित राष्ट्रीय सूची के माध्यम से संसद पहुंच सके थे। उनके साथ रहे जस, सजीत प्रेमदासा ने उनसे अलग होकर अलग दल एसजीबी बना लिया, जो मुख्य विपक्षी दल बन गया है आज के समय में। विक्रम सिंघे को दूरदृष्टि वाली नीतियों के साथ अर्थव्यवस्था को संभालने वाले नेताओं के तौर पर व्यापक स्वीकारता है और उन्हें श्रीलंका का ऐसा राजनेता माना जाता है जो अंतर्राष्ट्रीय सहयोग भी जुटा सकते हैं। तो जाने माने नेता हैं, इसलिए आप देखिए कि उन्हें प्रधानमंत्री बना दिया गया है। वरना आप सोचिए कि हमारे देश में आपको ऐसा संभव लगता है कि जिसके पास एक भी सांसद ना हो वो प्रधानमंत्री बन जाए। तो ये कहानी है किसकी? रानिल विक्रम सिंघे की। इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग रख सकते हैं, क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं और होना भी चाहिए। और अभी श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे हैं, आप सभी जानते हैं। और इससे पहले आपने देखा होगा गोटाबाया वाया के भाई महेंद्रा mahinda rajapaksa प्रधानमंत्री थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। अब कौन जा रहे हैं बनने? रानिल विक्रम सिंघे।